हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आशा करते हैं अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे, बहुत ही मस्त होंगे। तो चलिए एक और रेसिपी आपके साथ बहुत ही अच्छी सी शेयर कर रही हूँ। ये मैंने ले लिया है एक कप तुअर दाल यानी कि अरहर की दाल। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल। बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कीजिएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो ये देखिए मैंने ली है तुअर की दाल, जिसको मैं धोऊंगी नहीं, इसे मुझे सिर्फ कपड़े से अच्छे से, साफ़ कपड़े से इसे मुझे पोंछ लेना है और अच्छी तरीके से पोंछना है ताकि सारी दाल के दाने जितने भी हैं जो इसमें, वैसे तो ये इसमें पॉलिश नहीं है पर फिर भी जो थोड़ा बहुत भी अगर धूल मिट्टी हो तो वो सारी निकल जाए। और अच्छे तरीके से पोंछने के बाद में बिल्कुल दाना दाना एक चमक जाएगा इसका और ये बहुत अच्छे से दाल हमारी तैयार हो जाएगी। वैसे भी ये अनपॉलिश दाल है और इसके से जो थोड़ी बहुत अगर कण होंगे वो भी निकल जाएंगे। और अब इसे हमें भूनना है, इसीलिए हमने इसको धोया नहीं था क्योंकि हम इसे बनाएंगे भून के। और ये यूपी बिहार में बहुत ही बनाई जाती है, बहुत ही अच्छी लगती है। और इसको जब तक हमें भूनना है, जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और इसमें भुने का जो खुशबू आने लगेगी, जैसे भुन जाती है कोई चीज़ तो उसका जो खुशबू आने लगती है। बस देखिए इस तरीके से हमें इसको भूनना है और ये बहुत जल्दी भून के भी तैयार हो जाती है। एक तरफ रख देंगे हम पानी, और पानी मैंने रखा है यहाँ पर तकरीबन दो गिलास। और इसमें अब ये दाल हम अच्छे तरीके से डाल देंगे जो हमने भून के रखी है। और अब इसको अच्छा सा एक उबाल आने देते हैं और जब वो उबाल आ जाएगा तो इसके अंदर हम जो झाग बनते हैं वो निकाल देने हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं। और ये दाल बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होती है और हमारे यहाँ पे तो ये अक्सर बनाई जाती है। तो ये अब इसमें सिर्फ हमें डालना है नमक। यहाँ पे हम नमक ही ऐड करेंगे, जितने झाग थे हमने सब निकाल दिए हैं। और दाल एक तरफ हो रही है जब तक चलिए हम इसके तड़के की भी तैयारी कर लेते हैं। ये ले लिया है मैंने तीन से चार टेबलस्पून सरसों का तेल, अच्छे से गर्म हो गया था तो उसमें मैंने डाला है जीरा। जीरा भी ब्राउन हो गया है तो अब मैंने डाला है इसमें प्याज, बारीक कटी हुई प्याज ली है एक मीडियम साइज़ की, और इसका हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें इसे पकाना है, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना। और अब इसमें ऐड कर देंगे हम मसाले। तो सूखे मसालों में सिर्फ जाएगा रेड चिली और हल्दी पाउडर और एक चम्मच डाला है मैंने यहाँ पर जीरा पाउडर। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही बढ़िया लगता है। और आज का स्टार है हमारा ये कच्ची आमी। ये कच्ची आमी जो होती है ये बहुत ही अच्छी लगती है, अरहर की दाल में बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका बढ़ा देती है। यकीन मानिएगा बहुत बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार बनाएंगे और बार बार खाएंगे। और यहाँ पे मैंने यहाँ पर डाल दिया है हरी मिर्ची का और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर बहुत ही अच्छा इसका स्वाद आता है, आप ज़रूर ऐड कीजिएगा अगर लहसुन खाते हैं, नहीं खाते तो लहसुन प्याज स्किप कर दीजिएगा।
आंबी भी डालेंगे तो ये मुझसे भी बहुत ही अच्छी बनके तैयार होती है। तो चलिए मसाला भी तैयार हो चुका है हमारी ग्रेवी। तो ये अब हम दाल ऐड कर देंगे। दाल अच्छे से पक चुकी थी, बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छे से ये बनके तैयार हो जाती है दाल। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं चावल, रोटी या पुलाव वगैरह के साथ में। आशा करते हैं ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। मिलते हैं एक अच्छी सी रेसिपी या वीडियो के साथ। आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हुए आप सभी को नमस्कार।